हेलो my YouTube सहेलियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आपकी प्रेगनेंसी कैसे चल रही है? माता रानी से प्रार्थना कर रही हूँ कि आपका आने वाला बच्चा इस दुनिया में सही सलामत आए, भगवान उन्हें लंबी उम्र दे। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से हम कैसे जानें कि गर्भ में लड़का है या लड़की है, क्योंकि जब हम अल्ट्रासाउंड कराते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, जैसे कि थ्री मंथ के आसपास में अल्ट्रासाउंड डॉक्टर बोलते हैं कराने के लिए, शायद आप कराए भी होंगे यदि आपका थ्री मंथ कंप्लीट हो गया है तो। तो उस अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से बहुत ज़्यादा जिज्ञासा होती है जानने की कि काश पता चल जाता या हम जान पाते या अल्ट्रासाउंड हमें देखने आ जाता कि लड़का है या लड़की है। तो आज मैं आपको अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से कैसे देखते हैं लड़का और लड़की होने का, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको सही से जानकारी मिल सके और आप भी जान पाए कि अल्ट्रासाउंड से कैसे अनुमान लगाते हैं, कैसे जानते हैं कि गर्भ में लड़का है या लड़की है। लेकिन एक बात मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहती हूँ कि हमारे इंडिया में लड़का और लड़की जैसे कि अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से जा, जानना बैन लगा दिया गया है, क्योंकि बहुत सारे महिलाएँ बहुत सारे घरों में ऐसा होता था जब उन्हें पता चल जाता था अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से कि डॉक्टर बता देते थे कि उन्हें लड़का है या लड़की है, तो बहुत सारे लोगों यानी कि लड़के के चाहत में जब लड़की होती थी तो वो यानी कि गर्भपात कर देते थे, यानी कि अबॉर्शन करा लेते थे, जिसकी वजह से सरकार इस पे बिल्कुल बैन लगा दी है। डॉक्टर बिल्कुल भी नहीं बताते हैं कि आपका अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से कि लड़का है या लड़की है। और हमारे देश में जैसे कि लिंग के बारे में जानना कानूनी जुल्म है, जिसके वजह से अबॉर्शन लोग करा लेते थे लड़के लड़की में भेदभाव करके। तो आप प्लीज़ लड़के और लड़की में भेदभाव मत कीजिएगा। मेरा चैनल बिल्कुल भी जेंडर प्रेडिक्शन को बढ़ावा नहीं देता है, सिर्फ और सिर्फ आपके जिज्ञासा को और मन की उत्सुकता को कम करने के लिए वीडियो बनाया जा रहा है और कुछ अनुमान, कुछ अंदाज़ा अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से जानने का तरीका वही मैं शेयर करूँगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये बात बताऊँगी कि आप जब अल्ट्रासाउंड कराते हैं थ्री मंथ में, फर्स्ट शायद अल्ट्रासाउंड थ्री मंथ में होता है, तो उस समय आप कैसे जान पाएंगे अल्ट्रासाउंड से कि आपका होने वाला बेबी अनुमान लगाना है कि बॉय है या गर्ल है। तो जैसे कि यदि आपका बेबी का हार्ट बीट से जान पाएंगे कि बेबी का हार्ट बीट कैसा है, उस तरीके से कि बॉय है या गर्ल है। तो ऐसा माना जाता है कि यदि आपका प्रेगनेंसी के दौरान थ्री मंथ में जब अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो बेबी का हार्ट बीट 140 से यानी कि नीचे है, तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला बेबी बॉय है। वही अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में यदि आपका बेबी का हार्ट बीट 140 से ऊपर है तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला लड़की होगी। लेकिन एक बात और मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि हार्ट बीट से बेबी का बिल्कुल भी हम पता नहीं लगा सकते हैं कि होने वाला बेबी बॉय है या बेबी गर्ल है, क्योंकि जैसे जैसे बच्चों का गर्भ में ग्रोथ होता है, जैसे बच्चे डेवलपमेंट करते हैं, बच्चे का विकास होता है तो हार्ट बीट भी यानी कि अप डाउन होते रहते हैं, कभी ज़्यादा कभी कम। तो हम इससे, मेरा समझ से हम बिल्कुल भी पता नहीं लगा सकते हैं हंड्रेड टेन परसेंट कि आप बच्चे के हार्ट बीट कम है या ज़्यादा है तो लड़के होगा या लड़की होगा। तो चलिए अगले सिम्टम्स के बारे में जानते हैं जिससे आप अल्ट्रासाउंड देख के हम पता लगा सकते हैं। बच्चे के सिर, बच्चे के सिर किस आकार का है, बच्चे का सिर कितना बड़ा है, साइज कैसा है, इससे भी आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका होने वाला बेबी बॉय है या गर्ल है। ऐसा माना जाता है कि अल्ट्रासाउंड में बच्चे का सिर थोड़ा साइज बड़ा है तो यह एक बेबी बॉय होने का संकेत माना जाता है, यानी कि अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में। वही बच्चे का सिर छोटा है तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला संतान जो है वो बेबी गर्ल है। चलिए अगले सिम्टम्स के बारे में जानते हैं। जो लोग बोलते हैं कि यदि बच्चे का अल्ट्रासाउंड जब आप करा रहे हैं तो उस समय बच्चे का यदि हाथ फैला हुआ है, पैर फैला हुआ है, तो ऐसा माना जाता है कि यह लड़के के टाइप दिखते हैं कि लड़के हाथ और पैर फैला के गर्भ में रहते हैं। और वही बच्चे एक जगह में सिकड़ा हुआ है, एक गोल शेप में है, तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला बेबी गर्ल है, क्योंकि बेबी गर्ल जो होती है पूरे बिल्कुल गोल शेप में होती है। लेकिन एक बात और मैं क्लियर करना चाहूँगी यहाँ पे कि देखिए फ्रेंड्स, हम अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट से सिर्फ ऐसे अनुमान लगा सकते हैं कि ऐसे सिर है या हार्ट बीट है या कुछ भी है तो हमें लड़का होगा या लड़की होगा, लेकिन हम इस पे आँख बंद करके बिल्कुल भी हम नहीं जान सकते हैं कि हमें लड़का होगा या लड़की होगा। तो आप सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं, हंड्रेड टेन परसेंट नहीं जान सकते हैं। और मैं बोलूँगी कि आप इस वीडियो को सिर्फ और सिर्फ अपनी जिज्ञासा को कम करने के लिए देखें। इस वीडियो पे आप आंख बंद करके भरोसा करके बिल्कुल भी ना वीडियो को देखें कि हाँ मुझे हार्ट बीट ऐसा है तो लड़का होगा या ऐसे है तो लड़की होगा, क्योंकि सिर्फ आपकी मन की उत्सुकता को कम करने के लिए वीडियो बनाया जा रहा है। इसका कोई मेरा इरादा नहीं है कि आपको लड़के और लड़की में भेद करने का, यानी कि प्रमोट कर रही हूँ या कुछ भी कर रही हूँ। तो सिर्फ और सिर्फ आप अपने जिज्ञासा को कम करने के लिए वीडियो को देखें और कोई भी गलत कदम ना उठाए इस वीडियो को देख के। और जो भी आप करना चाहते हैं अपने बिना डॉक्टर के सलाह से कुछ भी ना करें, सिर्फ आप इस वीडियो को मनोरंजन के रूप में देखें और अपनी एक उत्सुकता को कम करने के लिए देखें। इसको सीरियस में अपने एक वीडियो को बिल्कुल भी ना देखें।